शहर में चोरों ने की फिर दिन दोपहरी चोरी। दो बजे के दरमियान संत तुकडोजी वार्ड में रहने वाले हनुमंत बालकृष्ण इरखेड़े इनके घर में चोरी करके सोने के गहने के साथ सवा दो लाख की चोरी कर माल किया रफू चक्कर। इसके पहले भी हुरकुट यहाँ दोपहर में हुई थी चोरी। अभी तक आरोपी नहीं लगे हाथ में। तब हिंगणघाट पुलिस के सामने आवाहन खड़ा हुआ है। पुलिस द्वारा जांच शुरू है।
शहर के संत तुकडोजी वार्ड में रहने वाले सेवानिवृत्त कर्मचारी हनुमंत बालकृष्ण इरखेड़े इनके घर बुधवार 18 तारीख दोपहर में दो बजे के दरमियान अज्ञात चोरों ने लोहे की सलाखों से दरवाजे का ताला तोड़कर घर का सामान अस्त व्यस्त करके लगभग सवा दो लाख के सोने के गहने पे हाथ साफ किया। चोरों ने घर में प्रवेश करके बेडरूम के अलमारी में रखे सोने की चपला कंठी, कान के सोने का डोरला और इतर साहित्य के साथ सात सौ रुपये नकदी पे अपना हाथ साफ किया। स्थानिक बिड़कर महाविद्यालय के सेवानिवृत्त हुए कर्मचारी इरखेड़े अपनी पत्नी और बहन के लड़के सार्थक के साथ अपने साले चंद्रशेखर ठाकरे इनके यहाँ खाना खाने के लिए दोपहर साढ़े बारह बजे गए थे। खाना खा के साढ़े चार बजे घर वापस लौटे तब लोहे की जाड़ सलाख घर के बाहर पड़ी दिखी। अंदर जाने के बाद मुख्य दरवाजे का ताला भी टूटा दिखा और घर के अंदर जाने पे बेडरूम के सामान के अस्त व्यस्त किया नजर आया। उसके बाद लॉकर में रखे गहने चोरी हुए दिखे। इसके बाद पुलिस में तकरार दी गई। चोरों का पता लगाने के लिए पुलिस द्वारा डॉग स्क्वाड को भी प्रचारण किया गया था। भुरदेपुर में चौपन लाख रुपए की हुरकट यहाँ चोरी हुई थी, तब अभी तक उसके आरोपी नहीं मिले हैं। तब शहर में यह दूसरी चोरी भी दोपहर रहते हुई है। तब हिंगणघाट पुलिस के सामने एक आवाहन खड़ा हुआ है। तब पुलिस द्वारा जांच जारी है। हिंगणघाट से रवि नौरकर की रिपोर्ट, INBCN NEWS nagpur.